जय हिंद। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, जहां होंगे SSC GD result का जो है वेट कर रहे होंगे। दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि आप सभी ने आज मॉर्निंग से बहुत ज़्यादा कॉल आया है। कॉल ऐसे पर डे आता है, लेकिन आज सुबह से करीब पच्चीस से तीस कॉल मेरे पास आ चुका है और सभी का जितने भी अननोन नंबर से कॉल आया हुआ है, सभी का एक ही सवाल था कि SSC GD का result कब आएगा। और दूसरा सवाल था कि Result आएगा, आज आएगा या नहीं आएगा, कब तक, अगर आज नहीं आता है तो कब तक इंतज़ार करना होगा। तो ये सब सवालों के जवाब जो है कि आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा। तो देखिए,
वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी के लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन। जो भी कैंडिडेट BSF constable tradesman की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए गुड न्यूज़ है। चक्षु प्रकाशन की तरफ से एक नई बुक जो है वो लॉन्च हो चुकी है। इस बुक की अगर खासियत की बात करें तो इसमें आप लोगों को 2800 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को आपको मिलेगा। इस बुक को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो नीचे DESCRIPTION में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके FLIPKART और AMAZON से इसे परचेस कर सकते हैं।
देखिए, सबसे पहले बात और क्लियर बात आप लोगों को बता देते हैं कि जो भी सोर्स है मेरे पास, टीचर का ग्रुप है एक, और telegram group है एक मेरे पास, और जो एसएससी का ऑफिशियल साइट है, और जो आ, उनका हेडक्वार्टर जो नंबर है, सभी जगह हमने मैसेज कर दिया है। कॉल कर कॉल भी किया था हमने दो दिन पहले, एक वीडियो भी हमने डाला था, कॉल रिकॉर्डिंग आप लोगों को डाला था, तो आप लोगों ने जो उसको फेक बता दिया था। अरे भाई, आप लोग के लिए इतना प्रयास कर रहे हैं और हम खुद अपने लिए भी प्रयास कर रहे हैं कि Result जल्दी जल्दी आ जाना चाहिए। और हमको भी जिस तरह से आपको इंतज़ार है, जितने बेसब्री से इंतज़ार है Result का, उससे कहीं ज़्यादा बेसब्री और उससे कहीं ज़्यादा इंतज़ार हमें भी है Result को लेकर, क्योंकि हमारा भी, हम भी एक एस्पिरेंट ही हैं। लेकिन दोस्तों, आप लोगों ने जो वहाँ पे फेक वीडियो, फेक वायरल बोला था, फेक वॉइस बोला था, किसी ने लिखा था कि हम भी अपने दोस्त को कॉल कर लेंगे, पूछ लेंगे, तो ऐसा बात नहीं है दोस्तों। हमने कॉल किया था, ऑथेंटिक तौर पे कॉल किया था, सही में कॉल किया था, और नंबर भी आप लोगों को दे देते हैं कि लास्ट में थ्री फोर थ्री नंबर है एसएससी हेडक्वार्टर का, आप भी कॉल करके पूछ सकते हैं। और ऐसा नहीं है, और आज मॉर्निंग से हम लोग कॉल कर रहे हैं, कल से कल से कॉल कर रहे हैं, आज भी कॉल किए थे, तो जो है कि कॉल लग नहीं रहा है, कॉल लग नहीं रहा है, बिजी बता रहा है, और कॉल लग भी रहा है कभी तो वो लोग रिसीव नहीं कर रहे हैं। उस दिन कॉल लगा था और संजोग से हम रिसीव रिसीव भी हो गया था और हम रिकॉर्ड भी कर लिए थे कॉल को। तो मात्र पंद्रह सेकंड का रिकॉर्डिंग था। अगर जो भी इससे पहले जो भी लोग कॉल किए होंगे, जो भी उनका वॉइस को समझते होंगे, सुने होंगे कभी, तो वो उस वॉइस को उस वॉइस को पकड़ लिए होंगे। और नहीं तो जो भी लोग बोलने वाले हैं भाई, उनको हम कभी भी उनके हाथों पे रोक नहीं लगा सकते हैं। आप नेगेटिव कमेंट लिखना ही है, अगर आप सोच ही लिए तो लिखिए। बाकी जो मेरा प्रयास है जितना हम प्रयास कर सकते हैं रिजल्ट के लिए और अपडेट के लिए उतना हम करेंगे। और आज वीडियो हम नहीं बनाने वाले थे, लेकिन इतना सारा कॉल आने आ रहा है मेरे पास सिर्फ एक ही सवाल के लिए, और कोई सवाल नहीं है कि रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, सबका यही कहना है। तो देखिए हम आपको क्लियर बता देते हैं भाई, जो भी सोर्स है, जो भी, हाँ हमने बोला था कि दो तारीख को रिजल्ट आएगा और हम नहीं बोले थे, ये हम खुद से हम नहीं बोले थे, हम एसएससी में काम नहीं करते हैं, ना हम वहाँ के स्टाफ हैं, ना कुछ भी है, हम कुछ भी नहीं है। आपके सामने हम एक प्रूफ रखे थे, उन्होंने बोला था कि परसों कल है कि आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। हमने एक तारीख को कॉल किया था, उन्होंने बोला था कि कल यानी कि संडे के दिन जो है आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। अब नहीं आया, अब वो लोग खुद से झूठ बोल रहे हैं, वो लोग खुद से गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो इसमें मेरा क्या दोष है भाई? आप लोग समझिए इस बात को। आप भी किसी के कहीं, हम भी आ, मेरे मेरे पास भी वही सोर्स है जो आप लोगों के पास है। हम सारा सोर्स आप लोगों को दे दिए हैं, बता दिए हैं कि यहाँ नंबर हम कॉल कर रहे हैं, आप वहाँ कॉल करके पूछ सकते हैं। अगर वहाँ से अगर ऐसा जवाब आएगा, उल्टा सीधा जवाब आएगा ऑफिशियल तरफ से, तो हम क्या करेंगे? अगर अभी एसएससी जो है कि देखिए कुछ दिन पहले जिस दिन ये आया था, वो फिजिकल वाला नोटिस आया था, उसको कुछ देर के बाद हटा दिया गया था। तो अगर कोई एसएससी अगर नोटिस डालती है, उसके उसको लेकर हम वीडियो बना देते हैं और कुछ देर के बाद अगर एसएससी अगर उस नोटिस को हटा देती है तो फिर हम हम गलत प्रूफ हो जाएंगे उसमें ना। तो उस तरह से नहीं होता भाई, जो भी आगे से इन्फॉर्मेशन आता है वही हम कोशिश करते हैं आप सभी को प्रोवाइड करने का, और आप लोगों को कोशिश करते हैं कि विथ प्रूफ देने का, ताकि आप लोग का ट्रस्ट मेरे पे बना रहे। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मेरे पर ट्रस्ट करते हैं और उस वॉइस को भी सुने होंगे, क्योंकि उन्होंने भी कॉल किया था उस समय, लेकिन उनको बताया गया था कि हम भी कॉल कर रहे थे दो चार दिन से, तो हमको ही बताया गया था कि आप जो है कि लगातार एसएससी का साइट विजिट करते रहिए और जब भी रिजल्ट आएगा तो वहाँ पे पता चलेगा। लेकिन उस दिन एक तारीख के दिन उन्होंने बोला था कि दो तारीख को, यानी कि परसों के दिन आप लोगों का रिजल्ट आ, कल रिजल्ट आप लोग का आ जाएगा, यानी कि दो तारीख के बारे में बोले थे, संडे के दिन था वो। आप लोग खुद भी सुन सकते हैं, वो जाइए आप वॉइस अभी भी पड़ा होगा उसको सुन लीजिएगा, पंद्रह सेकेंड का था, आप उसमें जाकर सुन लीजिएगा। इसमें मेरा कोई दोष नहीं है। और हम क्लियरली बताएं तो हमको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि रिजल्ट कब आएगा, जब भी आएगा रिजल्ट। लेकिन ये हम आप लोगों को ज़रूर बता सकते हैं कि जब भी रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले अपडेट देने का कोशिश हम आप लोगों को करेंगे, क्योंकि आ, शायद ही होगा कि आ, कोई होगा कि मेरे से ज़्यादा जो है इंतज़ार कर रहा होगा। हम बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं, शायद आप भी होंगे मेरे जैसा ही होंगे, आप भी बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे होंगे और साइट को हमेशा विजिट कर रहे हैं। हम भी जब भी उठते हैं, ऐसा हाल हो गया है कि रात में उठते हैं ग्यारह बारह बजे तो एक बार साइट चेक करते हैं, मैसेज लोग चेक करते हैं और भी कुछ करते हैं, लेकिन मेरा जब नींद खुलता है मॉर्निंग में जब रनिंग कर लिए हम जाते हैं चार बजे, तो सबसे पहले हम साइट खोल के देखते हैं एसएससी का कि कोई अपडेट आया है या नहीं आया है। तो ये स्थिति है भाई मेरे साथ भी। तो ऐसा ना समझे कि भाई हम आप लोगों को फेक इन्फॉर्मेशन या फिर न्यूज़ देते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। और जो लोग भी कह रहे हैं कि व्यूज़ के लिए और लाइक के लिए ये कुछ करता है, तो ये ऐसा कुछ नहीं है भाई। आठ हज़ार दस हज़ार व्यूज़ में क्या हो जाता है, अगर आप भी काम करते होंगे यूट्यूब पर तो आपको पता होगा कि कितना व्यूज़ का कितना पैसा मिलता है। तो ऐसा कोई बात नहीं है।
जो भी है आप लोगों के सामने ऑथेंटिक न्यूज़ लाने का कोशिश करते हैं, ऑफिशियल न्यूज़ लाने की कोशिश करते हैं। जो भी आगे से अपडेट आता है तो वो हम आप लोगों को प्रोवाइड करने का कोशिश करते हैं। और कितना दिन आप लोग, एक सवाल था कि अगर आज नहीं आता, आज शाम तक, देखिए फिर से हम कहेंगे कि आज शाम तक उम्मीद कर सकते हैं कि आज आ जाएगा, नहीं आता है तो कितने दिनों तक इंतजार करना पड़ेगा, इसके लिए हम कोई, इसके लिए मेरे पास कोई भी न्यूज़ नहीं है ना कोई इन्फॉर्मेशन है। तो ये एसएससी पर डिपेंड करता है कि वो कब Result देगा। इतना बेसब्री इसलिए बढ़ गया है क्योंकि जो फिजिकल का डेट वो अनाउंस कर दिया गया है। अगर फिजिकल का डेट अनाउंस नहीं किया रहता तो आप लोग भी इतना बेसब्री बेसब्री से इंतजार नहीं करते और आप लोग भी आराम से घर में सोए रहते हैं या फिर फिजिकल की तैयारी कर रहे होते हैं। जब से ये फिजिकल का डेट अनाउंस कर दिया गया है तब से जो है कि बेचैनी लोगों में बढ़ गई है और लगातार लोग जो है कि वेट कर रहे हैं, उसी दिन से वेट कर रहे हैं कि अब तो जो है कि Result वो आ ही जाएगा, आ ही जाएगा, जब से एसएससी की साइट पर आया है पंद्रह तारीख वाला नोटिस तब से। बाकी इस वीडियो के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या कहते हैं आप, जो भी कमेंट है आप नीचे लिखिएगा। सारा कमेंट्स पढ़ते हैं आप लोगों का, जो भी पॉजिटिव नेगेटिव कमेंट जो भी लिखना चाहते हैं आप नीचे लिखिए, आपका पूरा अधिकार है, आपकी सोच है। आ, बाकी जो लोग भी आ, मेरे पे विश्वास करते हैं थोड़ा सा भी, आ, वो प्लीज़ अच्छा कमेंट लिखिएगा और बताइएगा कि आपको ये अपडेट कैसा लगा है। अपडेट।